हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। और सबसे पहले आप सभी को हैप्पी दिवाली। और बहुत लेट हो गया है मेरा ये वीडियो भेजने के लिए, मतलब मैंने बहुत लेट अपलोड किया है। दिवाली तो थी बारह नवंबर की और आज हो गया है सोलह नवंबर। एक्चुअली हम लोग चले गए थे तीन चार दिन के लिए होम टाउन, मतलब गांव अपने घर गए हुए थे। वहाँ पे मम्मी पापा, मतलब मेरे जो इन-लॉज़ हैं वो अकेले हैं, तो हम लोगों को लगता है ना कि जो त्यौहार है जितना टाइम है हम उनके साथ बिताएं तो ज़्यादा बढ़िया है। तो कोशिश यही रहती है कि हमें मतलब हर त्यौहार में उनके पास पहुंचना है, पॉसिबल जितना हो सकता है उतना हम ज़रूर करते हैं। और स्वागत करती हूँ एक बार आप सभी का आपके YouTube channel life of sincere housewife में फ्रेंड्स मैं। और यहाँ पर हम लोग पहुँच गए थे दीपावली की पूजा के लिए, मतलब दीपावली की पूजा करने के लिए गाँव। तो मम्मी लोग बहुत ही खुश हो गई थी। और पहले तो ये था कि हमें नहीं जाना है क्योंकि स्कूल में छुट्टियाँ बहुत ही कम यहाँ मिली थी और क्लासेस चल रही चल रही थी, तो कोई हम लोगों को जाने का विचार नहीं था क्योंकि स्कूल तो बहुत ही कम हम बंद करवाना चाहते हैं बच्चों का। जैसे देखा कि ऑनलाइन हो गई है ना, वैसे ख्याल आया कि यार नहीं, ये तो जा रहे थे, रुकते तो हम तीनों ही रुकते तब भी ये जाते। और ये हम लोगों का घर है और घर में हम लोग पहुंच गए हैं और यहाँ हमने कर हम लोग कर रहे हैं दीपावली की सफाइयाँ। वैसे तो मम्मी ने जो वो होते हैं ना लगवा के मज़दूरों से घर तो पुतवा लिया था मतलब, पर आज था दीपावली का दिन तो हम लोग लगे थे कि मंदिर वगैरह एक बार अपने तरीके से कर लें साफ़। एक्चुअली यहाँ हम लोग कुछ चेंज नहीं कर सकते हैं, यहाँ इन लोगों को जैसा है वैसा ही रखना पड़ता है हम लोगों का, क्योंकि ये सब अपने हिसाब से सब चीज़ सेट करके रखते हैं। और ये धान है, इसमें खेत में चल रही है, धान धान की फसल आ रही है, तो ये पूरे धान की लच्छी लगी हुई है और इधर भी लगी हुई है। और आज पापा और ये फिर से थ्रेसरिंग के लिए ही गए हैं, मतलब थ्रेसरिंग हो रही है धान की ही, तो जो कुछ खाली जगह इसमें दिख रही है ना इस कमरे में, वो भी भर जाएगी। और जब धान आती जाती है ना तो ऐसे ही रखते जाते हैं, फिर जब वो बेच देते हैं मतलब सेल कर देते हैं ना, उसके बाद ये खाली हो जाता है पूरा कमरा। तो ये छोटू महाराज मस्ती के साथ मेरे साथ लगे हुए, ये देखिए लगे हुए हैं साफ़ करने में भगवान जी, और बोल रहे हैं मम्मी कितनी काली थी ये फ़ोटो, बब्बा ऐसे ही रखते हैं। तो मतलब पापा मेरे हो गया बहुत ही वो है, ए, मतलब पूजा पाठ तो कर लेते हैं अच्छे से, बट हो गया इतना नहीं कर पाते हैं सब चीज़। और यहाँ पर मेरे हाथ में लग गया था, मैं साफ़ कर रही थी तो एक फ़ोटो टूट के मेरे हाथ में लग गई, तो मैं सारा कुछ मंदिर का सामान उठा के लाई थी, यहाँ तखत के ऊपर रख दी थी। और जो गांव के होंगे वो तो तखत जानते होंगे, शहर के क्या पता मेरे को नहीं मालूम जानते हैं या नहीं जानते हैं। तो यहाँ पर सारा कुछ हमने रख दिया था और जो चीज़ हमें लग रहा था कि धोने लायक है वो हमने सब रख लिया था यहाँ पर धोने के लिए। और उसके बाद ना हमने धोने के बाद पूरा यहाँ पर प्रसून ने ना ये जो भगवान का था अलमारी, उसको अच्छे से ऊपर से साफ़ कर दिया था और फिर मैंने यहाँ पर पोछा लगा लिया था। और पोछा तो शहर जैसे यहाँ नहीं लगता है, यहाँ तो पूरा मतलब पानी से पोतना पड़ता है। तो हम भले ही शहर में रहते हैं पर हमें कोई हिचकिचाहट नहीं होती है जब हम गांव जाते हैं ना, क्योंकि हमारी जन्मभूमि है, हम वहीं ही पले बड़े हैं। तो ऐसा कुछ नहीं है कि आज हम शहर आ गए तो हम अपने घर का काम नहीं कर सकते हैं। हम जाते हैं और हमें जितना टाइम मिलता है जिस तरीके से, तो मैं अपना पूरा सहयोग देने की कोशिश करती हूँ। मतलब मेरा ही घर है तो मैं अपने अपने ढंग से उसको सोचती हूँ कि कर लूँ। ये नहीं है कि नहीं मैं दो दिन के लिए आई हूँ तो यहाँ काम नहीं करूँगी, मैं अपना काम जैसे मेरे से बन पड़ता है। एक्चुअली मेरे को ज़्यादा समझ में भी नहीं आता है। एक्चुअली हमारे यहाँ ना बहुत ज़्यादा मम्मी लोगों का काम अलग अलग टाइप का होता है, तो जितना मेरे से समझ में आता है मैं करती रहती हूँ। तो आज भी पापा और ये दोनों लोग चले गए हैं एक जगह, एक खेत की हो रही है थ्रेसरिंग धान की। तो मैं बोल रही थी कि आज दीपावली है मत जाओ, क्योंकि लास्ट ईयर भी ये लोग ऐसे दीपावली के दिन चले गए थे। तो फिर करते करते ना शाम हो गई थी बहुत, और इनका वेट कर रही थी पूजा के लिए। तो ऐसे मैं बोलने लगी तो पापा बोलने लगे नहीं आज तो इस बार मैं सुबह ही हम लोग जा रहे हैं तो जल्दी आ जाएंगे। और फाइनल इस तरह हमने फिर सेटअप भी कर दिया था मंदिर का, और एक लड़ी लगा दी थी, लड़ी अभी ऑन नहीं की है। और टीवी वगैरह थोड़ा सा ना सीधी रखी थी तो मैंने तिरछी रख दी, क्योंकि यहाँ पर स्पेस नहीं था पूजा करने के लिए। और सोफ़ा वगैरह जैसे ही पापा मतलब अपना सामान जैसे रखते हैं ना वैसे ही हम रख देते हैं, ऐसा नहीं है उनका कुछ छेड़ देंगे, दो दिन के लिए आएंगे छेड़ देंगे, फिर वो बेचारे परेशान होते रहते हैं। तो कुछ भी नहीं छेड़ते, इनका जैसा सब चीज़ रखा हुआ होता है उसी में हम लोग भी एडजस्ट कर लेते हैं, दो चार दिन छः दिन जितने दिन रहे तो। और यहाँ दोपहर का खाना पीना हो गया था फ्रेंड्स, हम मम्मी मतलब सासू माँ और दोनों बच्चे थे, और इन लोगों के लिए सुबह बना दिए थे तो ये खा पी के अपना निकल गए थे। तो फिर हम लोग खाना पीना खाने के बाद ना यहाँ पर रंगोली बना रहे थे, और यहाँ पर प्रफुल्ल ने बनाया है तिरंगा, ये देखिए। वो तो प्रसून बोला था मम्मी कलर वेस्ट कर रहा था, मैंने कोई नहीं सीखने दो। और यहाँ पर फिर मैंने बना दिया था माता रानी के पैर, और यहाँ पर भी बना दिया था रंगोली। और मंदिर में भी मैंने रंगोली बना दी थी, द्वार में अभी नहीं बनाई थी फ्रेंड्स, क्योंकि अभी धान आएगी अंदर तो फिर वो सारा ना पैर से ख़राब हो जाएगा। और धान एक दो बोरी तो आएगी नहीं, पचासों बोरी अंदर आएगी, धान रखेंगे जब तो मज़दूर लोग। तो मैं बोली कि थोड़ा मैं अपने ना परिवार में घूम लेती हूँ, क्योंकि मैं गई थी गांव इस बार तो चार ही दिन के लिए गई थी, खाली चार पाँच दिन के लिए, तो मेरे को टाइम बिल्कुल नहीं मिला था। तो मैं चली आई थी अपनी जेठानियों से मिलने। तो ये देखिए मेरा नाती खड़ा हुआ है और ये मेरी जेठानी है। तो मैं इनके तरफ कैमरा करके बोल रही हूँ हेलो करो, तो ये सोच रही हैं किसी से वीडियो कॉलिंग में बात कर रही हैं, तो मेरे से बोल रही थी कौन है, तो मैंने बोला कोई नहीं है, आप पहले हेलो तो करो। और यहाँ पर ना मेरी ये बड़ी सास बैठी हुई हैं।
और फ्रेंड्स, ये है हमारा गांव का पूरा घर, मतलब ये मेरे मम्मी के जेठ का घर है, मेरी सासू माँ के जेठ का घर है और अब तो मेरे भी जेठ का घर हो गया है। तो ये मेरी सासू माँ की जेठानी बैठी हुई हैं, तो मेरी बड़ी सास हुई और ये मेरी जेठानी बैठी मतलब इनकी बहू तो मेरी जेठानी हुई। वैसे तो मतलब मैं एक ही आ, मैं अकेली ही हूँ बहू में अपने अपने सास ससुर के, पर इन सबको मतलब मिला के हम लोग बहुत सारे हो जाते हैं। और फाइनली यहाँ रात को हम पूजा के लिए हो रहे थे रेडी। तो ये हम धनतेरस के लिए, धनतेरस के दिन जो कुछ भी लेके आए थे ना फ्रेंड्स, वो हम आप लोगों को नहीं दिखा पाए हैं, वो ज़रूर मैं शेयर करूँगी आप लोगों के साथ। एक्चुअली ना वो मैं कुछ वीडियो अपने हस्बैंड के फ़ोन पे मैंने बनाया था, तो वो फ़ोन ना लेके अब चले गए हैं कोर्ट, हम आ गए हैं दिल्ली। अब दिल्ली आ गए हैं, वहाँ से हो रही है मेरे फ़ोन की एडिटिंग, क्योंकि गांव में बिल्कुल भी मेरे को टाइम नहीं मिल पाया था। तो ऐसा काम नहीं होता है वहाँ कितना काम होता है, हो गया। मेरे को भी लगता है चार दिन के लिए आए तो थोड़ा सा ना इनके साथ अपना टाइम स्पेंड ज़्यादा कर लूँ। फ़ोन में लगी रहूँगी तो आप लोगों को भी पता है कि एडिटिंग करते करते ना बहुत टाइम निकल जाता है। और कुछ ना इस तरह मैंने अपने घर को सजाया था, ये सारी डेकोरेशन मेरी ही है, जितना बन पाया ना पाँच छः घंटे में उतना मैंने अरेंज कर लिया था, बाकी सब तो मम्मी लोगों का ही किया है। और मम्मी ना बहुत साफ से अपना घर वगैरह रखती हैं, अब बिल्कुल हो गई हैं, देख लीजिए ऐसी अभी आई थी हमारे पास, तो उनकी थोड़ी बहुत वीडियो आप लोगों के साथ मैं शेयर कर पाई थी जितना तो की थी। और यहाँ पर मैं पूजा करने के लिए आ गई हूँ। एक्चुअली जब मैं गांव नहीं जाती हूँ ना तो मेरे घर में मेरे घर में ना ससुर जी करते हैं पूजा, और मेरी सासू माँ पूजा नहीं करती हैं दीपावली की। वो दिया ज़रूर जलाती हैं, दिया मेरी मम्मी अभी भी जलाती हैं, जब मैं रहती हूँ तब भी दिया मेरी मम्मी ही जलाती हैं, मतलब सासू माँ ही जलाती हैं। और वो जलाती जाएंगी, मेरे बच्चे पूरे घर में रखते जाते हैं। और मैं तो पहले रंगोली ही बनाती रह जाती थी, लेकिन इस साल मैं ना वो लेके गई थी जो होता है ना सांचा, उससे मैंने फटाफट बना लिया था, क्योंकि मेरे को उतना रंगोली बनाना आता नहीं, पर शौक़ है तो मैं बचपन से ही करती आई हूँ, मम्मी के यहाँ भी करती थी। और यहाँ पर फिर मम्मी को मैं बुला ली, मम्मी ना दूर बैठी हुई थी, बोली थी हो गया तुम लोग कर लो पूजा, बच्चे बच्चे अच्छा लगता है तुम लोग करते हो तो। तो मैंने बोला नहीं, जब तक ना बड़े बुजुर्ग पूजा ना करे तो पूजा पूरी नहीं होती है। तो मम्मी को यहाँ पे मैंने बुला के ज़बरदस्ती बिठाया था, तो मैं हंस रही थी। और मेरे ससुर जी के फ़ोन में ना किसी का आ गया था फ़ोन, तो मैं बोल रही थी मम्मी से कि ये बताइए कि इतनी समय कौन फ़ोन कर दिया, उनके घर में दीपावली की पूजा नहीं होती होगी, वो फ़ोन क्यों कर दिए। तो पापा बिजी थे उधर, तो फिर मैंने पापा को आवाज़ नहीं दी। और यहाँ हम सभी कर रहे हैं हवन फ्रेंड्स। तो इस तरह हमारी धूम धड़ाके से हो गई थी पूजा दीपावली की संपन्न। और बहुत खुश हो जाते हैं मम्मी पापा जब हम लोग सभी आ जाते हैं ना दीपावली में, तो रौनक हो जाती है घर में। और दीदी लोगों को फ़ोन किया था तो हो गया, बस दीपावली के दूसरे दिन हम लोगों को भी निकलना था फ्रेंड्स, तो उन लोगों को भी दीपावली अपने घर में ही मनानी थी। भाई सभी को ही लगता है कि दीपावली जो होती है ना तो बहुओं की ससुराल में ही होती है, तो वहीं मनानी चाहिए। तो मैं भी मायके नहीं गई हूँ अभी फ्रेंड्स, तो दीदी लोग भी नहीं आ पाई थी इस बार। और ये भी, ये लोग भी बस कर लिए हैं हवन और ये धुआँ बहुत ज़्यादा हो गया तो प्रफुल्ल बिल्कुल ऐसे बोल रहा है कि आँख में लग रहा है और निकल रहा है बाहर को। और मैं पापा के लिए थोड़ा सा हवन बचा के रखी थी कि मैं उठ जाऊँ तो पापा आएँगे तो प्रसून आके वो करके चला गया दोबारा। लाओ मैं कर देता हूँ, बब्बा अभी नहीं आ रहे हैं। सो इस तरह हो गई फ्रेंड्स पूजा। और पूजा होने के बाद फिर हम सबने मिलकर की यहाँ पर आरती।
श्याम शरण आए सफल कीज सेवा। जय जय गणेश जय गणेश देवा। दीनन की लाज रखो शंभु सुत बारी। कामना का पूर्ण करो बलिहारी। जय गणेश।
सो फ्रेंड्स हमारी ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी? अगर ज़रा सी भी पसंद आई होगी तो लाइक कर देना, कमेंट कर देना और शेयर कर देना। और जो नए हैं वो सब्सक्राइब कर देना और अपना बहुत सारा प्यार और सपोर्ट देते रहना। फिर यहाँ पर मम्मी की हो गई थी आरती, फिर हमने सभी को प्रसाद बांटा और हम लोगों के यहाँ प्रसाद घर घर भी मतलब हम लोग जाते हैं, पहुँचाते हैं। तो फिर हमने सबकी प्लेटें लगा दी थी और प्रसून प्रफुल्ल दोनों गए थे तो प्रसाद सबके घर में पहुँचा के आ गए थे हमारी बड़ी मम्मी लोगों के घर में। और उसके बाद फ्रेंड्स थोड़ा सा हम लोगों की हुई मस्ती यहाँ पर अपनी। और उसके बाद फ्रेंड्स आज रात को ही निकलना था मेरे को अपने मायके तो फिर वो मैंने ब्लॉग नहीं शूट कर पाई हूँ क्योंकि एक्चुअली जाने का मूड भी नहीं था त्यौहार के दिन कि क्या छोड़ के जाऊँ। थोड़ा मम्मी को भी लग रहा था कि आज ये त्यौहार के दिन जा रही थी, पर वहाँ भी जाना अर्जेंट था फ्रेंड्स। फिर हम थोड़ा चले गए थे उधर ही से जबलपुर। और मतलब रात को गई हूँ, रात को ही वापस आ गई हूँ। जो दिन का टाइम था वो जबलपुर के लिए निकल गए थे। सो वीडियो मेरी कैसी लगी?